घर आया परदेसी मेरा, ये बात हमने हमेशा सुनी है। ऐसी घर वापसी के मोड़ पे चल रहे कई विधायक फिलहाल चर्चे में हैं। हम बात कर रहे हैं shivsena और राष्ट्रवादी गुट के विधायकों की। लोकसभा चुनाव खत्म होते ही shivsena और राष्ट्रवादी गुट के विधायकों ने अप्रत्यक्ष रूप से shivsena उद्धव ठाकरे और राष्ट्रवादी sharad pawar गुट से संपर्क करने की खबरें सामने आई। आखिरकार क्या है ये मामला, जानने के लिए आप ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिए। नमस्कार दोस्तों, मैं सायली चाळके और आप देख रहे हैं MB Live. 4 जून को लोकसभा चुनाव के नतीजे सामने आए। उन नतीजों से पूरे देश में जो है सनसनी फैली है, वो देखने जैसी बात है दोस्तों। हालांकि चुनाव के रुझान घोषित होते ही महाराष्ट्र को बड़ा झटका लगा है और उसकी पूरी जिम्मेदारी महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने अपने ऊपर लेते हुए अपने पद से इस्तीफा देने तक की पेशकश की है। पूरे देश में एनडीए को दो सौ बयानवे सीटें मिली है और इंडिया अलायंस को दो सौ चौंतीस सीटें मिली थी। बात की जाए महाराष्ट्र की तो महाराष्ट्र में कुल 48 सीटें थी, जिनमें से 30 सीटें महाविकास आघाड़ी को और 17 सीटें mahayuti को मिली थी और एक सीट जो है अपक्ष को मिली थी। अब खबरें ये आ रही है कि शिंदे गुट और ajit pawar गुट के विधायक उनके पुराने पक्ष से वापस संपर्क कर रहे हैं। देखा जाए तो राष्ट्रवादी ajit pawar गुट के 10 विधायक घर वापसी के मोड़ पे है। हालांकि इस बात की पुष्टि हम नहीं करते। देखिए दोस्तों, इस बात का ये भी एक कारण बताया जा रहा है कि विधानसभा चुनाव जल्द ही आने वाले हैं। इस बात को मद्देनजर रखते हुए और महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी की आई ज़्यादा सीटें, जिससे जाहिर तौर पर कहा जा सकता है कि महाविकास आघाड़ी का प्रभाव महाराष्ट्र पर पड़ रहा है और यही एक कारण हो सकता है शिंदे गुट और पवार गुट के विधायकों का घर वापसी करना। आपको क्या लगता है दोस्तों कि ये विधायक क्यों अपने पुराने पक्ष को संपर्क कर रहे हैं? इतने बड़े फूट के बाद भी इनका वापस आना क्या कारण हो सकता है? इसके ऊपर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपको अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना ना भूलिए। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।